पुर्वार्द अध्याई 126 में करे कथा उछ रंग थी सांभळे सौ संत हरी जन सभाशो भे सुन्दर अति मध्य शोभे मुक्त राजन वाचे कथा वनिंद्र ते जानो निर्गुणा नंद विख्यात तेह कथा माँ आवी छे व्रुषपूर निरूडी बात ब्रुषपूर माही ते वे करिया पूल पटेल नाथा त्यारिया ते नाथ नात रण सूत जेह गंग दास रूडा ते जातेह तैमने घैर श्रीहरी जानो पुण पुर्षोतम प्रमानो सर्वो परी श्रीजी मंहा राज आव्या जन ना कर वाकाज त्या गंग दास ने रूडो जेह ते जो रतनो कर सन तेह मेखो गोवो आदी हरी जन बायो देवुबा आदी पावन तेह नित्य प्रत्य घणी घणी कर सेवा महाराज थनी तेह भक्त ने घैर जीवन नित्य जमता रूडा भूजन बड़ी आकाडू तला बडी मां सनान करता नित्य हरी तैमा भक्त जनों ने आनंद दैता केट लाक दीन आही रहता बहु सुख रूप सुख धाम पछी जाता राम पूर गाम त्यार पछी थोड़ा दिन गया रूडा ना पांचा भाई ते थया तैना पत्नी देवु बाजानों बहु भक्ति वाला ते प्रमानों तैमनों प्रेम देखिया पार राजी थया ते धर्म कुमार दीधा दिव्यरूपे दरशान श्रीजी महराजे थयी प्रसन्न वर आप्योह तोजे अनूप हूते अना दी मुक्त स्वरूप तमारे घैर प्रगट थई करिश सुखिया सुख दई तमे आदी मारा भक्त जन लाड लडावी शूते पावन करशों सुखिया जनने बहु ते खवात हूत पच्छी ते अना दी मुक्त राज सर्वोपरी सहुना शिर्ताज पांचा भाई थी देवु बावीशे थया प्रगट हे ते अतीशे भुष पूर माही ते वी चर्या मोटा मोटा यगन बहु कर्या महोचव करी घणा घणा सुख आपे नव राखे माना संत हरी जन ते डावी बहु कर्या सुखिया ते जन सभु तेह मुक्त राज नीवासे थयूं गाम ते अधिक हुल्डा से गाम छपयाने गढ़ पूर तेह तुल्य थयूं व्रुश पूर बली आजे काली तला वडी थाई सर्वेती रथ थी बड़ी महाराज मुक्त राज प्रीते आनंत संत मंदल सहीते हरी जन पन भेडा घणा नाह्या जल पीधा तेह तना बली आरस्ते न दीछे जेह नाम विश्वा मेत्री जानों तेह तेह नदीमा थई ने चलता ए नदीमा आवता ने जता घणू वीचर ता मुक्त राज घणू वीचर याछे महाराज तेथी आनदी आतला वडी थाई तिर्थ रूप तेया घडी अरी तिर्थ मा गोमती सर नारायन तिर्थे देवसरो वर छपई ये नारायन सर जानों विश्वा मित्री नदी ते प्रमानों वडी घेलो नदी घड़ पूर तैने तुल्य आजानों जरूर कालू तला वडी आते जेह विश्वा मित्री नदी आछे तेह बली रस्ता मन दी न जीक तैनू नाम घेलो कहे ठीक पाणी नो खळ भलाट थाय माट घेलो नाम ते कहे वाय तेह तिर्थ पन छे अनूप रस्ते चाल्या घणू सुख रूप श्री जी महराज ने मुक्त राज तेथी बन्यों आतिर्थनों साज आवी रीते कथा माही वात आवी सुंदर सारी विख्यात तैने अनादी जेश्वत तह सित्थ मुक्त राज सदाते प्रसित्थ अब जी पीता श्री सुख रूप सांभली एह वात आनूप क्यारे सभा माही जे बैठेला अति व्रुथ वय माथ येला एवा पटेल जीना भाई ते व्रुथ कान जीने गांग जीते एह आदी प्रत्य बापा श्रीते कहे छे तैमने बहु प्रीते के जीना भाई भक्त गांग जी हे अति व्रुथ यावात भजी तामारा गामने बात आवी वर्नी ए विस्तारी संभलावी आकथा मावात आवी भारी तैने सांभलो चित माधारी एम कहीने फेर वंचावी वात कथा माहे संभलावी पछी वली बोल्या सुख रूप स्वतह सिथ अनादी अनूप दिव्य अक्षर धाम मोझार महराजने मुर्ती आकार श्री जी महराजने मुर्ती विशे रहे लासदा सुखे अतीशे श्री पुरुषो तम रूप एवा तमारा कूल माझे जो तेवा गाम तमारा मानीर धार प्रगट थाया छे करी प्यार तेया मने जान शो जो तेवा तो तमे सुख मान शो मेवा तमने सर्वेने सर्वो परी अक्षर धामनी प्राप्ती करी दिव्य अक्षर धाम मोझार दिव्य मुर्ती नू सुख अपार तेह पामाडी शुँ प्रित आनी लैशु मुर्ती ना सुख मा तानी अमारे तो तान छेद एह अमारा जुग मा आव्या जेह अमने अनादी मुक्त जानी कर्षे सेवा भक्ती भाव आनी तेह सर्वेनों कर्षु कल्यान आत्यंतीक तेयती प्रमान देवा अमारे जीवोंने सुख आव्या छैये अतिसन मुक्त शीरी महराज ने मुर्ती तनू सुख आप हुँछे सोह्या मनू तेह सारूज आव्या छैये आगाम मासाचे साचू कहिये अहिया आगाम ने मुझार जे कोई हशे अधम अपार वली पशुजाती जेह हशे तेपन ज्यारे देह मुक्त शे ज्यारे जम पूरी मान जाय एवो आस्थल नो मही माय पण महराज ने मुक्त तनों मही मा समझ आवी ना घानों मुर्तिनों सुख पूरू न मले माटे समझ वो जन सगले आप्राप्ती बहु छे जबरी थाई छे जो मोटी सर्वो परी तो पन प्रत्यक्ष श्रीजी महराज वली अनादी मुक्त जे आज तैमने जेवा छे तेवा जानी यथर्थ मही मा उर आणी माहत्म्यग्नान सहित अपार जीव मा समझ नेरधार स्वरूप निष्ठा द्रढ़ते करवी फर नही कोई नेफे रवी वली श्रीजी महराज तनी आजना पालवी त्रढ़ते घणी त्यागी ने तो धर्मा मृत जेख वली निष्काम सुधिते एख शिक्षा पत्री प्रमाने वर्तवूं अती आजना परायन खवूं तैमा स्त्री द्रव्यनों प्रसंग जेह आजना प्रमाने त्याग वोतेह तैमा फिर खौय जो जरूर ते साधू न जानो करो दूर तैने साधू तेनक हैवाय तैने काध्या थी पापन थाय गुरू हस्तने शिक्षा पत्री जेह त्रढ़ करीने पाडवी तेह प्रत्यक्षी श्रीजी माहराज तनी आगना उपासना होय घणी एवा साधू नो जोग करो एना वचन मा अनुसरो करवो समाग महेत आणी होय एवा साधू जे प्रमाणी आगना उपासना युक्त एवा प्रगट प्रभूने मेलावे तेवा राग मात्र टाली वृत्ति वाली रहे मूरती अखंड ते भाली एवा नाज समागम ठकी ठाय प्रगट प्राप्ति ते नक्की एवीरी ते घणीक जेवात करी मुक्त राजे ते विख्यात पछी कथा समाप्त करावी दस वागे अतिमन भावी त्यारे हरी जन संते सहु चंदन पुष्पिकरी प्रीत बहु पूज्या मुक्त राज सुखकारी चंदन चरची फुल माला धारी पछी हरी जन पाय लागी गया नीज स्थाने बढ़ भागी संत सहु मंदिर मागया करीर सोईने सोखी थया ठाकुर जीने जमाडी जम्या बापा श्रीत छतरी एखम्या सेव्या घणा संत हरी जने निश्कम भावे ने सुथ मने ब्रह्म चारी जी निर्गुना नंदे मंदिर माज इने आनंदे करीर सोई बापा श्री काज पहला जमाडी श्री जी महराज पछी ते थाल ने बस्त्र बांधी छतरी भणी ते प्रीत सांधी संत साथ लई ब्रह्म चारी बापा श्री ने जमाडवा धारी छतरी ये आव्या चौपे करी जमाड्या बापा ने हेत धरी जमी बापा श्रीते बहु प्रीते पोठी गया त्याज रूडी रीते संते चटी ओजवा सातनी लावी बांधी छे हेत थी घानी ताधी हवा सारू छाटे पानी स्री जी नो तैमा राजी पोजानी थोडी वार शयन ते करी पछी मुक्त राज सर्वो परी जाग्या जीवन प्राण जरूर बरणी बैठा हता ते खजूर तरत जल गाली भरी दीधूं मुक्त राज हेत थीत पीधूं पछी सांजना संत सहीत बैसी गाडा माही करी प्रीत अव्या मंदिर मा मुक्त राज खयो राजी ते संत समाज एवी रीते वली बैदन करी कथा छतरी एपावन बापा श्री आवी सांभले प्रीते वाचे वर्नी राट रूडी रीते पछी ते दीवस सांजे जानों आव्या भूजना संत प्रमानों घना संत मंडल ते आव्यां बापा श्री ए हेत थी बोलाव्यां माथे हाथ मू की राजी कर्या संत हार वापा श्री ने धर्या थयो निर्गून समयो सारो सर्वो परी सूख ते दैनारो इती श्री साजानन्द स्वामी चराण कमण सेवक शिश्य निर्गून अनंद वरणी रजीते अनाधी मुक्त चरीत्रामरुते पुर्वार्धे चत्रिये पारायननी कथामा एम आव्यूजे रुषपूर्मा श्रीजी महराज पदार्या ने मुक्त श्रीनों प्रगट पण थयू ते उपर बापा श्रीये महत्में वगेरेनी बातों करी ए नामें 126 मों अध्याए